हेलो स्टूडेंट्स, मैं अंजलि Saraswati bal niketan के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज हम क्लास सेवन्थ के चैप्टर थर्ड पृथ्वी की गतियों के बारे में पढ़ेंगे। देखिए स्टूडेंट्स, जो पृथ्वी है उसके तीन भाग हैं। कौन कौन से? स्थलमंडल, जलमंडल और वायुमंडल। ठीक है, और इन तीनों को मिलाकर क्या बनता है? जैवमंडल। आपने पिछले चैप्टर्स में पढ़ा है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर स्थलमंडल की बात की गई है। स्थलमंडल अनेक प्लेटों में विभाजित है जिन्हें स्थलमंडलीय प्लेट कहा जाता है। जो स्थलमंडल है वो अनेक प्लेटों में विभाजित किया गया है जिन्हें क्या बोला जाता है? स्थलमंडलीय प्लेटें कहा जाता है। प्लेटों में, में गति पृथ्वी के अंदर पिघले हुए मैग्मा में होने वाली गति के कारण होता है। मैग्मा जो होता है वो वृत्तीय रूप में घूमता है। किस तरीके से? इस तरीके से घूमता है। जो जैसे हमारी पृथ्वी है वो जब वायुमंडल सॉरी जब हम पृथ्वी के अंदर जाते हैं, जैसे जैसे हम धीरे धीरे अंदर जाते रहेंगे जाते रहेंगे तो उसमें क्या है, तापमान बढ़ता रहेगा। तो उसमें जो भी ठोस चीज़ है वो क्या है, धीरे धीरे पिघलती रहेगी। वो किस चीज़ का रूप ले लेता है? मैग्मा का रूप ले लेता है। लेकिन जब ये ज्वालामुखी के रूप में बाहर आता है, जब उसको क्या कहा जाता है? लावा कहा जाता है। ठीक है, इन दोनों चीज़ों में आप डिफरेंस रखना। देखिए स्टूडेंट्स, जो हमारी पृथ्वी है, पृथ्वी गति किस प्लेट्स जो होती हैं वो किस तरीके से होती है, अब हम डायग्राम के अकॉर्डिंग देखेंगे। ये देखिए, प्लेट्स हमारी इस तरीके से होती हैं, एक ऊपर की साइड और एक नीचे की साइड। और ये हमारी जो प्लेट्स होती हैं ना, नॉर्मल किस तरीके से होती है, इस तरीके से होती हैं। ठीक है, जब लेकिन उन पर बल लगता है ना प्लेट्स पर, तो वो किस तरीके से जाती हैं, एक ऐसे जाएगी और एक ऐसे सरकती हैं ये अपनी जगह पे। जो स्टूडेंट्स जो हल्की प्लेट्स होती हैं वो हमेशा क्या जाती है, नीचे जाती हैं, और जो भारी प्लेट्स होती हैं वो ऊपर की तरफ आती हैं। अब देखिए हम आगे देखिए देखते हैं दूसरा पॉइंट। हम अब हमारा सेकंड पॉइंट है, पृथ्वी की गति उन बलों के आधार पर विभाजित किया गया है जिनके कारण ये गतियाँ उत्पन्न हुई हैं। अब देखिए पृथ्वी की गतियाँ को दो भागों में विभाजित है, एक तो अंतर्जनित बल और एक बहिर्जनित बल।
अब ये देखिए, अंतर्जनित बल कौन से होते हैं? वो बल जो अंदर से, पृथ्वी के अंदर से बल लगा, लगाए जाते हैं और बहिर्जनित बल जो बाहर, पृथ्वी के बाहर से बल लगते हैं। अब हम और इसको पढ़ते हैं फ्लो चार्ट के अकॉर्डिंग। अब देखिए, इसे आकस्मिक बल और पटल निरूपित बल भी कहते हैं। आकस्मिक बल में कौन कौन से आगे? भूकंप आगे, ज्वालामुखी और भूस्खलन। और इनसे क्या होता है? अंतर्जनित बल हैं, इनसे पर्वतों का भी निर्माण होता है। बहिर्जनित बलों में नदी, पवन, समुद्री तरंगे, हिमनद, ये सभी आ जाते हैं। ये हमारी सतह है, ठीक है। अब इस सतह पर लगातार बल लग रहा है, नीचे की तरफ से लगातार इस पर क्या है, बल लगाया जा रहा है। अब स्टूडेंट्स आप देखिए, किसी भी चीज़ पर अगर आप लगातार बल लगाएंगे या चोट देंगे तो वहाँ पर कुछ ना कुछ बदलाव होगा। वैसे ही यहाँ पर लगातार बल लगने पर यहाँ पर क्या है, एक छिद्र या एक होल का निर्माण हो जाता है, ठीक है। उस फिर उस होल से फिर जो फिर जो वो है उस होल से क्या है, धीरे धीरे मैग्मा बाहर आता है। इस तरीके से वो मैग्मा बाहर आके क्या है, लावा के रूप में बाहर आता है, जिसे हम ज्वालामुखी फूटना बोल देते हैं या फिर, और जो ये लावा बाहर आता है तो उससे कि, किसका निर्माण होता है, आग्नेय चट्टानों का निर्माण होता है। जो आग्नेय चट्टान और जो ये आग्नेय चट्टानें हैं, इन्हीं से क्या हो होता है, इनके जो छोटे छोटे कण टूट जाते हैं, अवसाद इकट्ठे हो जाते हैं, उनसे क्या बन जाती है, अवसादी चट्टानें बन जाती हैं।
आधी चट्टानें बन गई।
और इन्हीं का रूप बदल के क्या बन जाती है, रूपांतरित चट्टानें बन जाती है। देखो स्टूडेंट्स, हमने ये सब पिछले चैप्टर में पढ़ा था और हमने ये इस चैप्टर में वो सेकंड चैप्टर का दोबारा से रिवाइज कर लिया है। अब देखिए स्टूडेंट्स, भूकंप। भूकंप क्या चीज़ है? भूकंप जो होता है, जो स्थलमंडलीय जो प्लेटें होती हैं, जैसे ये प्लेटें हैं, जो प्लेटें हैं वो क्या है, जब खिसकती हैं, ठीक है, खिसकने से क्या होता है, जब वो अपनी गति बदलती हैं, गति करती हैं, तो पृथ्वी पर क्या होता है, कंपन उत्पन्न होता है, ठीक है स्टूडेंट्स। इस कंपन को क्या कहते हैं, भूकंप कहते हैं। भूपर्पटी के नीचे वह स्थान जहां कंपन आरंभ होता है उसे क्या बोलते हैं, जहां से कंपन शुरू होता है उसे उपकेंद्र, उद्गम केंद्र कहते हैं। उद्गम केंद्र के भू सतह के उसके निकट स्थान को क्या कहते हैं, अधिकेंद्र। अधिकेंद्र क्या होता है, बहुत हानि वाले केंद्र माना जाता है। जो ये अधिकेंद्र है इसके बाहर की ओर तरंगे, जो बाहर की ओर तरंगे निकलती हैं, ठीक है, तथा सर्वाधिक हानि पहुंचाती है। मान लो जैसे हमारा ये है, ये हमारा है फोकस पॉइंट, सेंटर पॉइंट, ठीक है। जो दूरी, जो दूर होगा ना, वहाँ पर क्या होगा, नुकसान कम होगा। और जो यहाँ पे जो कोई भी इमारत है या कोई भी जगह है, वहाँ पर क्या होगा, नुकसान अधिक होगा। और यहाँ पर इस जो जगह है जो दूर होंगी, जैसे ये हो गया, ये हो गया, कोई भी जगह है वहाँ पर जो जो जितना दूर होगा वहाँ पर क्या है, नुकसान कम होता जाएगा इसमें। तथा इससे इससे दूरी बढ़ने के साथ साथ भूकंप की तीव्रता भी क्या हो जाती है, धीरे धीरे कम हो जाती है। अब है भूकंपीय तरंगे। भूकंपीय तरंगे तीन प्रकार की होती है, पी तरंगे, एस तरंगे और एल तरंगे। कौन कौन सी होती है? पी तरंगे, एस तरंगे और एल तरंगे। अब है सिक्स पॉइंट है हमारा भूकंप मापन। देखो जो भूकंप है उसको किस तरीके, कौन से किससे मापा जाता है? देखो भूकंप की तीव्रता रिक्टर स्केल पर मापी जाती है, ठीक है। हमें कैसे पता चलता है कि भूकंप किस तीव्रता से आया है? बताते हैं ना, कहीं पर भी न्यूज़ आता है कि इतनी गति, इतनी तीव्रता से भूकंप आया था। जैसे अब देखो अगर भूकंप 2.0 की तीव्रता होगा तो वहाँ पर कोई प्रभाव नहीं होगा, मतलब बिल्कुल हल्के से झटके अनुभव होंगे, वैसे कोई भी ज़्यादा नुकसान नहीं होगा। और यदि भूकंप की तीव्रता 5.0 है तो क्या है, गिरने से क्षति, वस्तुओं के गिरने से क्षति पहुंचा सकता है। अगर 5.0 है भूकंप की तीव्रता तो क्या है, कोई भी वस्तु अगर गिरती है तो उससे क्या है, नुकसान होगा। यदि भूकंप की तीव्रता 6.0 या उससे भी अधिक है तो ये बहुत शक्तिशाली होता है। यदि तीव्रता 7.0 अथवा उससे अधिक है तो वह सर्वाधिक शक्तिशाली समझा जाता है। मतलब अगर ये 7.0 वाली तीव्रता से आता है ना तो भयानक नुकसान देखने को मिलता है। अब देखिए समुद्री, जो समुद्री तरंग है उनका कार्य क्या होता है। जो समुद्री तरंग है वो लगातार क्या है, शैलों से टकराती रहती है। और वो अगर बार बार किसी चीज़ से, मैंने पहले भी बताया था, किसी चीज़ पर अगर बार बार चोट मारेंगे तो वहाँ पर क्या है, छिद्र होने लग जाएगा। तो वो देखो यहाँ पर क्या है, समुद्री गुफा कहते हैं। धीरे धीरे क्या है, वो दरार पैदा करके और धीरे धीरे गुफा बना लेती है। इन गुफाओं में बड़े बड़े हो, होते जाने से इनके केवल छत ही बचती है, उसे तटीय मेहराब भी कहा जाता है। अब देखिए स्टूडेंट्स, इसमें क्या है, लगातार जब उनमें अगर दरार उत्पन्न आती रहेगी तो उनका जो, जैसे मान लो ये गुफा है, इसका ये छत वाला भाग है, तो धीरे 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 ये सब चीज़ें क्या है, टूट जाएंगी।
तो इसका सिर्फ ये वाला भाग रह जाएगा। लगातार अपरदन छत को भी तोड़ देती है और केवल दीवारें बचती है। इन दीवारों को क्या कहा जाता है? इन दीवारों को स्टैक कहा जाता है। लगातार अगर किसी चीज़ पर आक्रमण होता रहेगा तो वो क्या है, वो छत भी टूट गई, सिर्फ दीवारें दीवारें रह गई, तो वो दीवारों से उस उन दीवारों को क्या कहेंगे? स्टैक कहेंगे। समुद्र जल के ऊपर लगभग ऊर्ध्वाधर उठे हुए ऊँचे शैलीय तटों को समुद्री भृगु कहते हैं। समुद्री तरंगे किनारों पर अवसाद जमा कर समुद्री पुलीन का निर्माण करती है। अब देखिए स्टूडेंट्स, आगे है हिमनद कार्य। हिमनद कार्य हिमनद अथवा हिमानी बर्फ की नदियों नदियाँ होती हैं। हिम का क्या मतलब होता है? बर्फ़ होता है, ठीक है, और नद का मतलब नदी, ठीक है, जो बर्फ़ की नदियों को हिमनद कहते हैं। ये गोलाश्मी मिट्टी अथवा पत्थरों को अपरदित कर देती है। हिमनद गहरे गर्तों का निर्माण करती है। पर्वतीय क्षेत्र में बर्फ़ पिघलने से उन गर्तों में क्या हो जाता है? जल भर जाता है और वे सुंदर झील बन जाती है। अब ये क्या है? ये गहरे गर्त मतलब जैसे गहरी गहरे जो जैसे इस तरीके से कोई गड्ढे मान लो बहुत गहरे रूप में बन जाते हैं, उनको गर्त बोलते हैं। वो जो उन गहरों पर जब बर्फ़ पिघलती है तो वहाँ पर पानी भर जाता है, तो वहाँ पर क्या है, सुंदर एक सुंदर झीलें बन जाती हैं। हिमनद द्वारा लाए गए पदार्थ छोटे जैसे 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 छोटे बड़े शैल रे रेत एंड तलछट मिट्टी निक्षेपण होते हैं। ये निक्षेपण हिम हिमनद हिमोढ़ का निर्माण करते हैं। अब आगे है पवन कार्य। पवन कार्य देखिए स्टूडेंट्स क्या है पवन कार्य। पवन कार्य रेगिस्तान में पवन अपरदन का निक्षेपण के कारक होते हैं। अब जैसे रेगिता रेगिस्तान में क्या है, आप लोगों को पता है रेगिस्तान में क्या है, मिट्टियाँ हैं, मिट्टी है, ठीक है। रेगिस्तान में बहुत सी मिट्टी है, ठीक है। अगर वहाँ पर अगर मान लो पवन चलती है तो वो क्या है, उस मिट्टी को वहाँ से उड़ा कर ले जाएगी, तो उसको क्या कहेंगे, अपरदन कहेंगे। रेगिस्तान में छत्रक के आकार की शैल को छत्रक शैल भी कहा जाता है, ठीक है। छतरी नुमा, जैसे छतरी नुमा आकार का बना हुआ है तो उसको क्या बोल देंगे, छत छत्रक कहा जाता है। पवन शैल के ऊपरी भाग को अपेक्षा निचले भाग के आसानी से काटती है। जो जो पवन है ना वो ऊपरी भाग को न काट कर निचले भाग को आसानी से काट देती है, ठीक है। पवन चलने पर यह अपने साथ साथ रेत को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले ले पहुंचाती है। यह रेत गिर गिरकर छोटी पहाड़ी बनाने लगती है, इनको बालू टिब्बा कहते हैं। अब अब देखो पवन अपने साथ क्या है, रेत को लेके जा रही है, एक जगह से दूसरी जगह लेगी। तो मान लो जैसे यहाँ पर ये कोई भी चीज़ है तो यहाँ पर क्या है, ये रेत इकट्ठी होती रहेगी धीरे धीरे टकरा के, तो यहाँ पर क्या है, एक टिब्बे का निर्माण हो जाएगा।
अब फिर देखो फिर क्या है, जब ये बालू के कण विस्तृत क्षेत्र में निक्षेपित होते हैं तो इसको क्या कहा जाता है? लोयस कहा जाता है। ये लोयस कहाँ पर पाया जाता है? ये है, ये जो ये लोयस है, ये है स्टूडेंट्स चीन में। ये आप लोगों का चैप्टर पूरा हो गया है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो सब ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करवाएँ। Thank you.